नमस्कार में त्रो स्वागत है आपका अपने ही केनल में तो हम है आज बनारस में राजा हरिश्चन घाठ जाने वाले रास्ते पे और हम आपको दिखाएंगे आज राजा हरिश्चन घाठ का दृस्त वैसे तो कासी के सभी घाठ बहुत ही मनोरम हैं लेकिन कुछ ऐसे घाठ हैं जिनका प्रावनारिक रूप से देखा जाये तो उनका बहुत ही महत्तो है जिन में से हरिश्चन घाठ प्रमुख हैं हरिश्चन घाठ पर गिंदूओं के अंतिम संस्कार दिन रात किये जाते हैं यह एक ऐसा घाठ है जहां मोक्ष की प्राप्ति होती है वैसे तो बनारस में मृत्तकों के अंतिम संस्कार के लिए दो घाठ काफी प्रसित हैं पहला मडी कणी का घाठ और डुफ्रा राजा हरिश्चन घाठ हरिश्चन घाठ थी कालू डूम में राजा हरिश्चन को खरीजा था इसलिए इसका नाम हरिश्चन घाठ पड़ा है जो सामने देख रहे हैं प्रकिर्टिक सवधागिरी है जो उर्चा गंगा योजना के तरफ एलेक्ट्रिक सवधागिरी प्रियानी को परिवर्टित करके गेल इंदिया द्वरा बनाया गया है सामने जो द्रिश्च आप देख रहे हैं यहां मिर्टिको का अंतियु संसकार किया जा रहा है मिर्टिको के परिजन बैठे हैं और सवध के जलने का इंतिजार कर रहे हैं देख सकते हैं तिस से आप यहां का यह वही जगह है जहां बाबा कारूराम दो था बाबा किनाराम ने अगोर सिद्ध प्राति के लिए पास के ही सिमंधिर में निसा अराधना की थी कहा जाता है कि बाबा किनाराम ने सरवस्तरी मंत्र का सिद्ध यही हरिष्चन घाट पे प्राति की थी तो अज़र बीस की होली से यहां भी चिता भस्न की होली की प्रारंब हुई जो कि इससे पहले के वल मरिकान का घाट पे ही खेले जाती थी वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए कमेंट करिए थैंक यू फर वाचिंग